प्रॉपर्टी डीलर की पत्नी ने खुद पर डाला पेट्रोल, जबलपुर एसपी ऑफिस में आत्मदाह की कोशिश, कहा पति ने दूसरी शादी की, मुझे घर से निकाला। मेरे पति ने मुझे घर से भगा दिया। मेरी सास मुझे परेशान करती है, मुझसे दहेज मांगते हैं, मैं मरना चाहती हूँ, मैं डेढ़ साल से परेशान हूँ। पुलिस प्रशासन मेरी कोई सुनवाई नहीं कर रहा है। ये कहते हुए जबलपुर के एसपी ऑफिस में एक महिला ने खुद पर पेट्रोल डाल लिया। वह हंगामा करने लगी, जिसके बाद वहीं मौजूद महिलाओं और पुलिसकर्मियों ने महिला के हाथ से पेट्रोल भरा डिब्बा छीना और उसे उचित कार्रवाई का भरोसा दिया। घटना मंगलवार दोपहर करीब डेढ़ बजे की है। महिला का नाम मंजू तिवारी है, जो संजीवनी नगर में रहती है। उसका कहना है कि वह अपनी परेशानी को लेकर संजीवनी नगर थाने से लेकर महिला थाने और एसपी ऑफिस तक गुहार लगा चुकी है, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई है। महिला का पति योगेश प्रॉपर्टी डीलर है। उनके दो बच्चे भी हैं, बेटी दस साल की और छह साल का बेटा है। महिला ने कहा, पति ने मुझे घर से भगा दिया। महिला ने बताया, मैं डेढ़ साल से थानों के चक्कर काट रही हूँ, मैं परेशान हो गई हूँ, मुझे घर से भगा दिया गया है। पति योगेश तिवारी, जेठ राकेश तिवारी, सास फूल तिवारी और मेरी नंद नीलम पांडे, ये मुझे आए दिन परेशान करते रहते हैं। कहते हैं कि तुम घर पर नहीं रहो, दहेज लेकर आओ। महिला का कहना है कि मैं अभी मायके में रह रही हूँ, परेशान हूँ, यहाँ वहाँ भटक रही हूँ, मेरे पास अब मरने के अलावा कोई चारा नहीं है। एसपी ऑफिस में मौके पर मौजूद महिलाओं ने बचाया। मंजू ने बताया, 11 साल पहले योगेश उर्फ रोहित तिवारी से शादी हुई थी। तब से अब तक दहेज में 15 लाख रुपए दे चुके हैं। बावजूद दहेज के लिए लगातार प्रताड़ित करते हैं। बावजूद दहेज के लिए लगातार परेशान किया जा रहा है। नहीं देने पर मारपीट की जाती है। पति ने बच्चों के साथ उसे घर से बाहर निकाल दिया है। इसमें जेठ राकेश भी सपोर्ट कर रहे हैं। महिला ने कहा, पति योगेश ने कुछ साल पहले दूसरी शादी भी कर ली, अब हमें घर से निकाल दिया। परेशान होकर अब आत्महत्या का रास्ता ही बचा है। महिला ने ये भी बताया कि उसका पति एक राजनीति दल से जुड़ा है।
क्या घर पे नहीं रहो, दहेज लेके आओ। मैंने उनको थोड़ा थोड़ा करके दहेज पंद्रह लाख रुपए तक दे दिया, ये नहीं दिया वो नहीं दिया, और घर से मुझे भगा देते हैं, मारपीट करके ना मुझे रख रहे हैं। डेढ़ साल हो गया उन्हें पूछ, मैं मायके में डली हुई परेशान।
तो अपने पारिवारिक पति, सास, ससुर के द्वारा प्रताड़ना की बात बताई। हमने तत्काल थाना प्रभारी को निर्देशित कर आज ही प्रकरण दर्ज करने को कहा है। विशेष भाग से इसको थाने।